तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे प्रमोटर्स होल्डिंग के बारे में के प्रमोटर्स होल्डिंग कम हो रही है या बढ़ रही है यह हमें करेंड डे में कैसे पता चली एक तो रिजल्ट आता है तब हमें पता चलता है कि प्रमोटर्स की होल्डिंग कितनी है बढ़ी है या कम हुई है but result आने से पहले जो current day में उसकी promoters की holding कम होती है या बढ़ती है तो वो हमें कहां से पता चल सकता है यह आज इस वीडियो में हम जाने कि promoters की holding के बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है अगर आप fundamental stocks में investment करने जा रहे हैं तो क्योंकि promoters बहुत ही में होता है promoters की holding से ही हमको पता चलता है कि company का management अच्छा चल रहा है या बूरा चल रहा है या कंपनी का future कैसा रहना वाला है यह promoters बहुत अच्छी तरह जानते हैं क्योंकि為什麼side skills के बहुत ही करीब होते हैं उनको हर छीज़ में hasеты का Society के रहुत बहुत ही कर है और उनकी holding बढ़ रही है या कम हो रही है यह जानना बहुत ही जरूरी है और बहुत से game भी होते हैं इसमें तो game का भी पता चलना जरूरी होता है कि अचानक से बिना किसी वज़े कि अगर holding भी बढ़ रही है तो वो कहीं उसका price market में उपर लाकर और फिर वहां से sale करकर उसमें profit तो नहीं कमाना चाते हैं क्योंकि बड़े-बड़े इसमें investors होते हैं जो stock का price market में अचानक से बढ़ा देते हैं और लोगों को लगता है कि इसका price बहुत तेजी से बढ़ रहा है तो उसमें investment करने लग जाती है छोटे जो छोटे-छोटे investor होते हैं और वहां से stock को ज़्यादा boom मिलता है और जो investor होते हैं वो price बढ़ने के बाद वहां से अपनी position cross off कर देते हैं और profit book करकर निकल जाते हैं और जो छोटे investor होते हैं फिर उनका पैसा फज़ जाता है क्योंकि वहां से stock down आने लगता है और अगर उसका fundamental खराब है company के अंदर कुछ भी management बेकार है उस company का और आपने चेक नहीं किये यह सब चीजें सिर्व उसका price बढ़ते हुए देखकर आपने उसमें invest कर दिया है तो वहां पर आपका पैसा फज़ जाता है क्योंकि stock एक बार नीचे आने के बाद बहुत ही मुश्किल होता है उसको उपर अपाना अगर आप movie देखेंगे एक Hollywood की movie है वॉल्फी स्टीट वॉल्फी स्टीट में आप देखेंगे तो वहां पर भी वह ऐसा ही काम करते हैं वह लोग दूसरें को stocks जादा से जादा quantity में buy करवाते हैं और खुद पहले से buy करके बैठ जाते हैं और जब जादा लोग उसमें buying करते हैं तो continuous उसका rate बढ़ता है और जब वह कई गोना बल जाता है तो वहां से वह stock में selling करकर निकल जाता है और जितने वह stock को उसने खरिदवाया था जितने भी छोटे investors को वहां सब के पैसे फर्ज जाते हैं और आज भी वह जो story उसमें दिखाई है वह एक real investor के उपर है तो आज भी वह छोटे investor आज भी उनका पैसा फज़ा हुगा है उन्हीं stock में आज भी वह उपर नहीं आये तो इन सबसे भी आपको बचना चाहिए जो भी आपके messages आ रहे हैं आपको फरजी जो messages आते हैं या calls करकर आपको बताए जाते हैं तो इन सबसे आप बचें और promoters के holding आप खुद देखना सीखें और बाकी सब चीज़े भी धीरे-धीरे मैं सिखाऊंगा तो सबसे पहले आगे हम यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं यहां पर आप जाएंगे सबसे पहले moneycontrol.com की site पर और यहां पर हमें जाना है markets में तो यहां पर जो आपको market दिखाई दे रहा है यहां market में आपको click करना है और यहां पर यह market का page open हो चुका है तो हम यहां पर scroll down करते हुए न नीचे हमको एक option मिलेगा तो हमको उस option पर जाना है तो यह देखिए यहां पर एक option आ रहा है आपका share holding pattern का जो option है यहां पर आपको click करना है तो यहां पर भी आपका share holding pattern का एक page open होकर आ गया है तो यहां पर आप देख रहे हैं यहां पर आपको public institutional FII की holding यहां पर दिखाई दे रही है और यहां पर देखिए नीचे institutional holding बाकी सारी आपको चीज़े दिखाई देंगी बट हमको यहां पर detail नहीं मिल पाएगी यहां पर हमको और आगे जाना होगा तो और आगे जाने के लिए हम यहां पर एक जो छोटा सा option आपको दिखाई दे रहा है more का more का button पर हमें पर click करेंगे तो यह देखिए यहां पर भी आपके more के बाद एक और page open होकर आया है और इस page पर आपको दिखाई दे रहा है FII is holding बट हमको इसमें नहीं जाने क्योंकि इदर पर सबको 00 दिखाई दे रहा है तो यहां पर आप scroll down करते हुए नीचे आएंगे और नीचे में आ यहां देखिए एक और page open होकर आया है more के फिले click करने के बाद और यहां पर आपको दिखाई दे रही होगी holdings जो continuously बढ़ती जा रही है और यहां पर आप देखिए इसकी increment आपको दिया गया है आकाज deep metal में आपका increment दिखाई दे रहा है आपको कितना जादा increment हुआ है 63.55% का यहां पर increment आपको दिखाई दे रहा है shares number of shares दिखाई दे रहा है कितना में उसमें holding बड़ी है और यहां पर जो उसकी market value यानि के 22 करोड की तो यहां पर आपको सारी details मिल रही है और फिर second आपको दिखाई दे रहोगा वी मार्ट रीटेल और भूसन इस्टील और यहां पर डिश टीवी यूको बैंक में भी काफी ज़ादा stocks में यानि की number of shares में यहां पर holding बड़ी है आप सिर्फ percentage पर नज़र रखिए कितने percent यहां पर holding बड़ी है तो आप holding देख रहे हैं यहां पर तो यहां जाकर आप सब भी stocks की जो भी holding changes आ रहे हैं उन्हें stocks में आप changes देख सकते हैं यहां पर हमने increment देखा था अब हम यहां पर decrement का भी option चेक कर लेते हैं कि decrement जिन stocks में हो रहा है decrement करने के बाद select करने के बाद भी हम फिर से इस पर more पर click करेंगे और सब भी stocks यहां पर open होकर आ जाएंगे क्योंकि यहां पर सिर्फ top 5 दिये गए हैं और उनको बाकी भी देखना है कि सायद हमारी holding में जो stock है उसमें भी changes आये हों उनके shares holding में तो उनका भी हम देखना चाहते हैं तो यहां पर हम आते हैं और decrement भी हम देखने को मिल जाएगा यहां पर तो यहां पर देखिए United Beverages जिस आप अच्छी तरह से जानते है United Beverages में भी यहां पर changes आये हैं emphasis में भी यहां पर decrement देखने को मिला है और emphasis का फिरिशे stock काफी उपर चड़ना चालू हो गया है बट इसमें जरूर कुछ changes आये होंगे तो उसको भी हम check करने के लिए मैं आपको बता दूगा जो holding है वो यहां पर दिखाई नहीं देती यहां पर 15 days का difference में दिखाई देता है तो जो current में चलता है current में आज भी अगर change हुआ होगा तो वो आज का भी दिखा देगा और अगर कल change हुआ था तो कल का भी दिखा देगा जो भी deal हुई है company के बीच में जितने भी stocks की सब कु bseindia.com की site पर bseindia.com की site पर हम visit करेंगे और तो यहां पर एक आपको option दिखाई देगा corporate पर क्लिक करने के बाद हमको यहां सबसे नीचे जाना है corporate की line में ही हमको सीधर सीधर नीचे जाना है और insight trading में हमको जाना है तो insight trading में हमको पता चलेगा कि current में किनकिन stocks में promoters की holding आप देख रहे हैं यहां पर reported to exchange में current date आपको दिखाई दे रही है आज की date यानि की 14th July 14th July को भी इदर पर deal हुई है कुछ यहां पर भी आपको देखने को मिल जाएगा off market में भी यहां पर deal होती है यानि की dispose होते हैं यह company को stocks बापस कर दिये जाते हैं bulk में तो यह जो हमारा dmit account होता है यह उससे थोड़ाँ से different होता है यह promoters bulk में share को buy और sale करते हैं वो भी उचे price पर जो भी market में चल रहा होता है अगर उनको जादा stocks करीने है तो जादा price offer करकर वहां से company से stocks उठा लेते हैं equity में जादा investment करने के लिए उनको जादा पैसा की विज़रूरत पड़ती है वो हम नहीं कर सकते छोटे investor उसके लिए बहुत ही बड़े-बड़े investors होते हैं और यहां पर आप देखिए promoters group दिया गया है यहां पर promoter लिखा हुआ है promoter and director सभी कु motors जो हैं उनकी holding यहां पर देखेंगे तो यहां पर जादा तर dispose किया जा रहा है और number of equities में देखेंगे तो कितने shares उन्होंने dispose किये हैं यहां पर दिया गया है और acquisition फिर किया गया है 14 July को वो किया है के रवी ने NCL Industries Limited में यहां पर acquisition किया गया है यानि कि stocks इन्होंने 5000 stocks में इन्होंने bulk में खरी रहे हैं तो यह भी आपको देखने को मिलेगा acquisition में dispose यानि कि वहां पर stocks based दिये गये हैं और यहां पर जो important company भी चल रही है IDBI तो IDBI का हमें अदर पर नाम डालके देखेंगे तो IDBI में अभी क् पता चल जाएगा IDBI में जो last trade हुआ होगा वह भी पता चल जाएगा कि promoters की holding बड़ी है कम होई है यहां पर submit कर देंगे हम stock का नाम डालकर तो यहां पर देखेंगे हम तो IDBI जो है वह government company है और यहां पर government यानि कि president of India यहां पर उसमें और ज्यादा acquisition कर रही है यानि कि और ज public का पैसा है और वह ऐसे bank को बचाने में लगा रही है जो फूरी तरह से डूबा हुआ है उसे बंद कर देने का time आ गया है लेकिन वह उसमें और ज्यादा investment किये जा रहा है वह भी public के जो taxes पैसा आता है वहां पर invest किये जा रहा है और लोगों को और ज्यादा loan देकर debt जाए तो 55,000 करोड के आसपास इसका NPA है और 50,000 करोड करीब market में उन्होंने loan दिया हुआ है और उसमें भी उनका करीब 85,000 करोड का और NPA बढ़ सकता है ऐसी company में उन्होंने और ज्यादा पैसा investment किया है और यह देखिए आप continuous यहाँ पर 18 जून को sorry 18 में को और 18 मार्च को और यहाँ पर continuous government उसमें और ज्यादा number of shares खरीदती जा रही है यहाँ पर तो आप देखी रहे हैं किस तरह से investment किया जा रहा है government के जरीए तो यहाँ पर आप भी अपने stock का नाम डाल का देख सकते हैं कब उसकी holding बढ़ रही है और कब कम हो रही है promoters उसमें क्या कर रहे हैं तो यह सब चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी और भी मैं आपको और भी चीज़ें अभी यहाँ पर सिखाने वाला हूँ तो उसके लिए आप इस चैनल को subscribe कर लिजिए ताकि नईनी चीज़ें आपको सीखने को मिलती रहें और आप investment में थोड़ा सा alert र